राजस्थान में गणगौर हो या फिर कोई और त्योहार हो, हर गली हर मोहल्ला आहा हा ghevar की खुशबू से महकने लग जाता है। लगता है कि हाँ अब त्योहार आ गया है। तो चलिए आज यही ghevar हम घर पर बनाएंगे सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक बोल लिया है जिसमें मैं डाल रही हूँ चार चम्मच घी। इसमें मेजरमेंट बहुत मायने रखता है तो वो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। खाने वाला जो चम्मच होता है जिससे हम राइस खाते हैं वो वाला चम्मच मैंने लिया है। अब यहाँ पर मैंने आइस क्यूब ले लिया है, कटोरी में ही मैंने बर्फ़ जमा दिया था, फेंटने में थोड़ा आसानी रहती है। एक ही डायरेक्शन में हम इसे विस्क करेंगे, फेंटेंगे। तब तक फेंटना है जब तक कि ये क्रीमी नहीं हो जाता और इसका कलर जो है एकदम वाइट मक्खन की तरह नहीं हो जाता। तो मुश्किल से तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये आप देख सकते हैं ये बहुत क्रीमी हो जाता है और कलर भी आप इसका देख पा रहे होंगे एकदम वाइट हो जाता है। हाथ में थोड़ा ठंडा लग सकता है लेकिन ज़्यादा नहीं, तीन चार मिनट की ही बात है। तो बस ये होने के बाद में हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें मिला रही हूँ एक कप दूध। कोई भी चाय का कप या कटोरी ले लीजिए, उसी से ही सारी चीज़ें आपको नापनी है। जो दूध हमने डाला है वो फ्रिज का ठंडा होना चाहिए। सेम कप के नाप के हिसाब से एक कप ठंडा पानी हम इसमें डाल देंगे। यहाँ लिया है मैदा एक कप, लगभग 120 ग्राम मैदा है जो थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। तो पहले तीन चार चम्मच डाल दीजिए, उसके बाद हम इसे फेंट लेंगे। अब दोबारा हमें इसे बहुत अच्छे से विस्क करना है। ये चीज़ आप चाहें तो हैंड ब्लेंडर से भी कर सकते हैं, आप चाहें तो मिक्सी में भी सेम चीज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जैसी आपकी सुविधा हो आप वैसे कीजिए। थोड़ा सा हमने इसे विस्क किया, बाकी का जो मैदा बचा हुआ था वो भी हमने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही दो कप ठंडा पानी मैं इसमें और डाल रही हूँ। इसका जो बैटर बनता है एकदम फ्लोइंग बनता है, एकदम बहता हुआ इसका बैटर होता है, इसलिए हमें इसे, इसमें जो पानी है वो ज़्यादा डालना है। दो कप पानी के बाद एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर बेसन का डाल दिया है। सारी चीज़ें डल गई हैं, दोबारा से हम इसे फेंट लेंगे, बहुत अच्छे से इसे विस्क कर लेंगे। इसमें जो लम्ब्स हैं वो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, इसलिए मैं दोबारा कहूँगी अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, एकदम बहता हुआ ये है, जैसे पतली छाछ होती है बटर मिल्क, बिल्कुल आपको इसे वैसे ही रखना है। तो ये तैयार हो गया है। अब हम इसे छान लेते हैं ताकि अगर कोई लम्ब्स हैं तो वो छलनी में ही निकल जाएंगे। तो देखिए हम इसे छान रहे हैं और आप देख पा रहे होंगे कि थोड़े बहुत इसमें जो गुठलियाँ थी वो छलनी में ही आ गई हैं। अब एक बार और मैं आपको चेक करा देती हूँ, कहीं पर भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि और पतला करने की ज़रूरत है, आप बिल्कुल कर सकते हैं, अपने हिसाब से ठंडा पानी डाल सकते हैं। एक चम्मच इसमें नींबू का रस डालेंगे ताकि जो ghevar है वो कुरकुरे बन सके। अब हम इसे रख देंगे फ्रिज में और एकदम ठंडा करेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक इसके लिए चाशनी बना लेते हैं।
चाशनी के लिए एक कप चीनी ली है। सेम कप के नाप के हिसाब से एक कप हम पानी का ले लेंगे। कोई तार नहीं बनानी, कुछ नहीं करना, चिपचिपी सी चाशनी बनानी है। फ्लेम को हाई पर रखेंगे, चीनी को हम सबसे पहले घुलने देंगे। जैसी चीनी घुल जाएगी, हाई फ्लेम पर ही हम इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट में जो चाशनी है वो चिपचिपी सी बन जाती है। आप ध्यान से इसे थोड़ा सा टच करके देखिए। जब जैसे ही अगर आपको शहद की तरह चिपचिपी लगे, बस उस टाइम पर हम गैस को बंद कर देंगे। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा केसर, जो कि ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद है तो आप बिल्कुल डालिए। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर इलायची और एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाला है ताकि चाशनी जो है वो जमे ना, उसमें क्रिस्टल्स ना आए। इसे रख देते हैं साइड में। अब बैटर जो है वो ठंडा हो गया है, हमने उसे फ्रिज में से बाहर निकाल दिया है। ये है सॉस की बॉटल, केचप बॉटल, जिसे हम भर रहे हैं इस बैटर से, और इससे जो है ghevar बनाना थोड़ा सा आसान हो जाता है, इसीलिए हम ये यूज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए तेल जो है वो हमने गरम कर दिया है। कढ़ाई पैन जो भी आप ले रहे हैं आधा ही भरना है, उसे पूरा मत भरिएगा, वरना तेल क्या होता है, बैटर डालते हैं तेल जो है वो एकदम ऊपर उछल कर आता है तो वो आपके ऊपर आ सकता है, इसलिए ऊपर से जगह खाली छोड़नी है। चलिए अब हम एक एक चम्मच ही इस बैटर का तेल में डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे, पाँच दस सेकेंड रुकेंगे, फिर एक चम्मच डालेंगे, फिर पाँच दस सेकेंड रुक जाएंगे। ये जो बॉटल है वो हमें थोड़ी ऊपर रखनी है। आप देख पा रहे होंगे कि मैंने कितना डिस्टेंस बनाया हुआ है, थोड़ा ऊपर से डालना है। जो धार आ रही है बैटर की वो एकदम सीधी आनी चाहिए, जो बीच में ये जगह खाली दिख रही है एग्जैक्टली वहीं पर ही आनी चाहिए। जैसे ही आपको लगे कि ये साइड से सिकने लग गया है, फ्राई होने लग गया है, नाइफ़ की हेल्प से हम जो साइड्स हैं वो निकालेंगे। बैटर डालना हमें बंद कर देना है इस टाइम पर। इसे हल्के हल्के हाथों से हम नीचे की तरफ करेंगे ताकि ये ऊपर से भी अच्छा कलर पकड़ ले। जैसे ये इस कलर का हो जाएगा हम इसे बहुत ही संभलते हुए चिमटे से बाहर निकाल देंगे। दूसरी तरफ आप प्लेट के ऊपर कोई जाली रख दीजिए और उसे इस जाली में ही निकालिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल या अगर आप घी में बना रहे हैं तो घी में वो निकल जाए। इसी तरीके से हमें दूसरा भी बनाना है। फ्लेम को मैनेज करते रहिएगा, फ्लेम रहेगा मीडियम पर। तेल गरम है, बैटर ठंडा है, ऊंचाई से डालिएगा, एकदम सेंटर में डालिएगा। एक एक छोटा छोटा चम्मच करके इसमें हमें बैटर को डालना है। जैसे ही लगे साइड से ये सिकने लग गया है, हम बैटर डालना बंद कर देंगे। नाइफ से साइड्स को अलग करेंगे, चिमटे से थोड़ा सा इसको नीचे की तरफ करेंगे ताकि जो ऊपर का लेयर है वो भी अच्छे से फ्राई हो जाए। बहुत ही आराम से हम इसे बाहर निकालेंगे हौले हौले। बच्चे अगर आसपास हैं तो उन्हें दूर रखिएगा, तेल के छींटे उन्हें लग सकते हैं, आप भी थोड़ा दूर ही रहिएगा। सारे जो ghevar हैं बनकर तैयार है। ये जो फीके वाले ghevar हैं इन्हें आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ghevar के ऊपर हम गुनगुनी चाशनी लगाएंगे। चाशनी ठंडी हो जाए तो उन्हें थोड़ा सा गर्म कर दीजिए।
जो चाशनी है हमने पूरे ghevar पर लगा दी है। चाशनी वाला ghevar आप पंद्रह दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब हमने इसके ऊपर लगा दी है रबड़ी। रबड़ी मैंने घर पर ही बनाई है। रबड़ी वाला जो ghevar है आप तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। रबड़ी के ऊपर मैं थोड़े से नट्स, बादाम, पिस्ता ये सब मैंने काट के रखे हैं, वो डाल रही हूँ। थोड़ा सा रोज़ पेटल्स और केसर के साथ मैंने इसे गार्निश किया है। इसके साथ ही सिल्वर वर्क भी लगाया है जो कि ऑप्शनल है। बहुत ही बढ़िया ghevar बना है, आपको पसंद आएगा। अगर आप इसे घर पर बना रहे हैं बस संभल कर बनाइएगा, बच्चों को दूर रखिएगा, खुद भी थोड़ा संभल कर रहिएगा। पसंद आएगा आपको, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।